नमस्कार मैं सुनिल वर्मा आपका स्वागत करता हूँ एक नए प्लेटफॉर्म पर जिसका नाम है रिजल्ट मित्र आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ जोग्रोफी मैपिंग के सेग्मेंट पर कई बार बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर अगर हमें भोगोल को अच्छे से पढ़ना है इनवाइरमेंट पर अपनी पकड मजबूत करनी है करेंट अफेर्स के दवाव को कम करना है और साथी साथ करेंट अफेर्स के टॉपिक हमेशा एक ही तरह से अच्छे तरीके से हमें समझ में उसके लिए क्या करना चाहिए तो इन सभी प्रशनों का समाधान इस वीडियो में छुपा हुआ है अर्थात मैं आज आज आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप UPSC, CSC जिसको समाने सब्दों हमा IS की प्रिक्षा बोल देते हैं अगर आप इसकी तयारी कर रहे हैं तो आपके लिए जोग्रोफिय मैपिंग कितना हेलफुल है सिर्फ जोग्रोफिक के पॉंट अब्यू से नहीं बलकि पूरे GS के सेग्मेंट के पॉंट अब्यू से आज हम इस डिसकसन को करेंगे और आप देखिएगा अगर आप इस एप्रोच को अपना लेते हैं तो आने वाले समय में जो आपकी productivity है GS को लेकर जो आपकी efficiency है, content को याद करने या फिर उसको लंबे समय तक memorize करने की उस सभी चीजें काफी बहतर होने वाली है तो चलिए आज का हम session अपना discussion start करते हैं आज हम सबसे पहले यह देखेंगे कि आखे यह जो geography mapping है इसका अर्थ क्या होता है मतलब क्या है इस geography mapping का क्योंकि बहुत से बच्चे ऐसे भी होंगे जो कहेंगे कि सर हमने geography mapping तो कभी सुनाई नहीं आज आज आप नव सिर्फ सुनेंगे बलकि सरजेंगे भी फिर हम देखेंगे कि आखे यह जो mapping का segment है इसका importance क्या है जब आपको इसका importance पता चलेगा तब आपको लगेगा अरे अगर अगर हमने इसको नहीं किया तो हमारा नुपसान हो जाएगा और सच मुझ ऐसा ही होता है मैं बता हूंगा कैसे फिर हम देखेंगे कि आखे किस किस topic पर हमें mapping करना चाहिए अर्था सिर्फ जोग्राफिक के point of view से, environment के point of view से या current affairs के point of view से ही यह importance रखता है या उन्ही segment को हमें atlas में search करना चाहिए ढोनना चाहिए या फिर कहीं और भी इसका बहुत ज़्यादा role है और किन किन चीजों पर हमारी पकड ज़्यादा मजबूत होने चाहिए हम इस पर बात करेंगे फिर देखेंगे कि आखिर mapping करने का जो तरीका है उसका scientific approach क्या होना चाहिए यह scientific approach है यही आपको mapping के segment पर आपकी command को विक्सित करेगा और मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ mapping के इस approach को अपना लेजे mapping को सही से कर लेजे देखेगा जो आज समान यदन आपको बिक्रा हुआ बहुत कुछ आपको लगता है कि याद करने वाला है रटने वाला है वो रटना नहीं पड़ेगा आप उसको देख पा रहे होंगे इस line की सुरुवात कुछ इस रूप में हम करते हैं अर्थात इस पूरे concept को समझने के लिए मैं आपको दो से तीन example देता हूँ पहला example आप अपने गाउं कॉलोनी अपने शहर का लेश रखते हैं तो आप जिस गाउं में रहते हैं अगर आज आप वहां पर नहीं हैं वहां से 1000 किलोमेटर दूर कहीं पर बैठे हुए हैं और आज आपने टीबी खोला किसी भी नियोज के मादरम से आपको पता चला कि आ घटना करम कैसे हुआ होगा चाहें बार लगने की घटना हो कोई एकसिडेंट की घटना हो या किसी भी रूप में या किसी दो पक्षों में लड़ाई होगी तब भी अगर आपने उस एरिया को देखा है उसकी गली उसके जहें के चोराहों उससे होंड के गुजरने वाले अन्य रास्तों से परचित हैं वहां पर रहने वाले लोगों से परचित हैं आप वहां पर जो ही एक्टिविटी होती उसको समझते हैं तो अपने आप सभी चीजों को आप कंक्लूट कर लेंगे खी किसी तरह से अगर आप कभी घूमने चाहते हैं किसी सहर को घूमने गए अच्छे से आप घूम आए, अब घूम कर आज आप आ गहें, लेकिन पांच साल बाद भी कोई अगर आप से उस सहर की विश्य में बात करता है, आप भी बताते हैं, ठीक बात है, यहाँ पर यह चो रहा है, हम भी घूमने गए थे, वहाँ पर यह हमने देखा, यह चीजे कित इस और दिल में लंबे समय तक घर कर जाती है, है ताहिक ने, ठीक यही चीज, अगर हम क्या करें, पूरे बिश्य और भारत की संदर में अपना लें, अर्थात, अगर हम अपने देश और अपने बिश्य को उस नजरिये से देखने, जिस नजरिये से देखने की उमीद, UPSC CST आप से करता है, तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, कि जो भी घटनाय होती है, वो आपको याद नहीं करना पड़ेगा, रटना नहीं पड़ेगा, फिर से एक एजांपल को समझे, मान लेते हैं, कि आप जो है कि बैंगलूरू कभी नहीं गये, अब मैं एक बार आपको बैंगलूरू लेकर चलू, तीन से चार दिन खुब वहाँ पर घुमाओ, अब वहाँ पर जितने भी कॉनफरेंस होंगे, या बैंगलूरू से आने वाले, जितनी भी सूचना आए, कभी आपके सामने आएंगे, तुरंत आप उसको इंटर लिंक कर पाएंगे, और उस कुछना को भोलेंगे ने, क्योंकि आप उस घटना करम को अपने से जोड लेते हैं, अपने देखी हुई चीजों से जोड लेते हैं, ठीक किसी तरह से, अगर आप किसी देश की मैपिंग बहुत अच्छे से कर लें, खास कर अपने देश भारत की मैपिंग अच्छे से कर ल आपको अपने गाव, अपने शहर या किसी घुमे हुए इस्थान का एक जांपल दे रहा हूँ और यहाँ पर मैं आपको पढ़ने के परपस से कह रहा हूँ कि अगर हम पूरे भारत को देख ले, पूरे बिश्व को देख ले जी हाँ, मैं दोनों ही चीजे एक ही जैसी है, घुमना भी दो तरह से एक तो है, हम पूरे बिश्व को घुम हैं, जो कि संभो नहीं है लेकिन एकलस को अगर आपने रोचत तरीके से और मेरे नजर ये से देख लिया मैं भरोसा दिलाता हूँ कि आपका जो जानकारी है, वो किसी भी ट्रेवल करने वाले ब्यक्ति से अर्था कोई भी ब्यक्ति पूरे बिश्व को घुमना आज के समय में संभो नहीं है लेकिन आप इतना जानते होंगे, जब भी किसी देश की बात आएगी, उसके किसी इंपोर्टेंट प्लेस की बात आएगी आप उहां पर, चुकि मेरे साथ जब आप मैपिंग कर लेंगे, तो अपने आप देखिएगा, आप उस स्थान को लोकेट कर पा रहा हूँ मैं, जैसा कि आपको बहुत से बच्चों को मेरा बेक्गराउंड पता है, तो जब भी मैं ऑफलाइन क्लास में पढ़ाता रहा हूँ, मैं बच्चों से कहता हूँ कि मेरे साथ सिर्फ चार दिन आप मैपिंग कीजिए, और मानलो मैंने नौर्थ अमेरिका से मैपिंग स्टा और जब आप कर लेंगे, तो आपको लगेगा कि हम लोग अपने देश के बिसे में अभी बहुत कुछ नहीं जानते थे, पता है क्यों, क्योंकि जब हम ब्योस्तित तरीके से किसी महादीव को देख लेते हैं, तो हमें पता चलता है कितनी लोकेशन है, जैसे अगर आप मेर राज, हर सहर और उनके इंपोर्टेंट्स जो लोकेशन हैं हमारे दिमाग में होगी, जब भी वहां का कोई शूचना हमारे पास आएगी, हम तुरंत उससे इंटरलिंग कर लेंगे, ठीक है, तो मैपिंग भी दरसल यही है, मैं आपको यहीं बताने चाह रहा था, कि आखिर मैपिंग क्या है, किसी स्थान के विशे में डिटेल जानकरी, जैसे मैं आपको बेंगलूरू लेके जाओं, यह किसी भी सहर लेकर जाओं, किसी भी गाउँ लेकर जाओं, खुब उसको गुमाऊ, आपको कम, देखो भीये यह रास्ता है, यह गलियां है, यह यहां का नियू चाहेगी ना तुरंत आपके दिमाग में छप जाएगी ठीक किसी तरह से अगर आप मैपिंग को भी कॉंटिनेंट वाइच हर कॉंटिनेंट की मैपिंग कर लें जैसे मेरा मानना है कि अगर आप 15 घंटे 10 से 15 घंटे कम से कम 15 घंटे नौर्थ अमेरिका को देते 15 घंट हमें सिर्फ अपने देश को देना है देखेगा हर लोकेशन जहां से प्रश्ण बन सकता है वो सब लोकेशन को आप देख रहे हों इसका मतलब है कि मैपिंग का अर्थ होता है किसी इस्थान 21 की चित्र के बिष्रें में डेटेल जानकारी पराप्त करना इस डेटेल जानकार अब आप कहेंगे कि सभी देशों के अच्छा अंतर को नहीं, बहुत आसान तरीक होता है, मैं बहुत आसान होता है, मैं बताओंगा कैसे आसान होता है, ठीक है, तो हम पहले उसकी जोगरोफी से जुड़े हुए, वहां के नदी, परवत, पहार, मैदान, कोई फेमस जो है कि नेसेनल पार्क हो सकता है, या कोई अन्य प्लेश ओ सकता है, उसको हम देखते हैं, ठीक इसी तरह से, वहां पर कोई औरगनाइजेशन हो सकता है, वहां पर कोई conference हुआ हो या फिर कोई जो है के convention हुआ हो उसके विशे में जानकारी अर्थात किसी देश किसी महादीव के विशे में detail जानकारी प्राप्त करना इतलस के माद्यम से क्यों कि हम गोंने तो जा नहीं सकते ह। हमारे पास ना तो इतना पैसा है और नहीं हमारे पास इतना समय है कि हम गोंने जाये। तो हम क्या करेंगे एक एटलस लेंगे, किसी भी publication का ले सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है, तो मैं आपको suggest करूँगा, आपको Oxford का student एटलस लेना चाहिए, एटलस ले लीचे, मेरे हिसाब से mapping कीज़े, detail जानकारी, पर प्रतिक continent के प्राप्त कीज़े, देखेगा, आप current affairs, चोग्रोफे, world history, environment, जितनी भी चीज़ा आप पढ़ते हैं, सब अभी क्या है, आपको कुछ दिखता नहीं, text दिखता है, लेकिन जब आप जहां का भी कोई बात जिकर आएगा, जिससे आपने current affairs में आज पढ़ा, कि South America में ऐसा हुआ, Europe के किसी देश में ऐसा हुआ, तो आ आज किसी महादियूग के विश्व में प्राप्त करना ही mapping है, और वो भी किसके माद्यम से एटलस के तुरू, एटलस में हम देखें, कि अच्छा, यह X, Y, Z, मालो, हमने एटलस खोला, एक सेकंड दीजेगा मुझे, हमने एटलस खोला, और एटलस में मालो, यह एक continent का, हमारा mapping का segment है, तो mapping का अर्थ है, किसी छेतरी के विश्व में, डिटेल जानकारी पर अगला है, all features information, अर्था उसे जुड़े हुए, मालो, आपने कोई, यह स्थान के विश्व में समझा, कि हाँ पर कोई convention हुआ, ठीक है, आपने कहा, यहाँ पर कोई convention हुआ, या फिर कोई conference हुआ, यहाँ पर कोई घटना हुई, अब उस घटना वहाँ पर क्यों हुई, उसके क्या क्या कारण थे, convention हुआ, उसमें कौन कौन सामेल हुआ, क्या क्या निर्णा लिये दे, ऐसी सभी जानकारियों को आप उससे collect करें, उसकी जो ग्रॉफी से जोड़े, उसकी जो है कि व इसमें हम क्या क्या देखते हैं, परवत पहार, नदी, मैदान, घाट यहाँ परमुकसंस थाएं, जो है कि होने वाले घटना करम, events, conference, party, सब कुछ इसमें हम लोग कवर करते हैं, ठीक है, इसका मतलब क्या है, कि जब हम इस mapping course अपना लेते हैं, तो इससे क्या होता है, कि जो भी हम कुछ पढ़ रहे होता है, वो हमारे दिमाग में छप जाता है, for example, मैं कहूं, आप Paris Agreement बहुत पढ़ते हैं, आप जो है कि Rio Summelan 1992 बहुत पढ़ते हैं, जिसको हम Earth Summit भी बोलते हैं, प्रत्वी Summelan भी बोलते हैं, लेकिन अभी आप पढ़ते हैं, अगर मैं कहूं, आप Rio डिजनेरियो, ये कहां पर है, क्या ये ब्राजील की कभी राजधानी हुआ करती थी, क्या यहां का जनसंखा घनत तो है, कौन सा महासागर लगता है, नदियां कौन कौन सी है, अपने आप चार चीजे, दस चीजे पहले से आपको पता है, तो जब अब कोई चीजे आप उस कुछ समझते हैं, तो हमें पता है लगता का इंपोटेंस क्या है, वहां पर हमारी सेनाय कैसे काम करती है, चाइना का जो वहां पर इंट्रेस्ट है, वह क्या है, चाइना किस तरह से वहां पर अपने आर्मी बेश को मजूद कर रहा है, पाकिस्तान का कनेक्शन क्या है, और स जर्वा सिर्फ एक सूचना मिली, लेकिन हमें पूरे घटना करम को हम देख रहे हैं, समझ रहे हैं, तुरंत हम लद्दाक से क्या करेंगे? उसको इंटर लिंक कर लेंगे. इससे क्या हुआ? एक छोटी सी सूचना पर हमारा दिमाग तुरंत काम करें. लेकिन तब जब हम लद तो mapping क्या करता है किसी बिसेपर आपकी जो सोच है अप्रोच है उसको नो सिर्फ विजुलाइज करवा देता है बलकि आपको बहुत सांदार dimension देता है लेकिन आपके लिए क्या है लद्दा सिर्फ एक location नहीं है बलकि वह भारत का ऐसा area है जिसको लेकर पूरे बेस्विक पटल पर बिस्व जो है कि भारत का पक्ष ले रहा है और वहीं रूस जो है इस मामले में चीन के support में तो नहीं खड़ा है लेकिन भारत के साथ वह उतने आप देखेंगे कि अभी चाइना में क्या है वहां पर construction का काम क्या है तो जितनी भी geopolitics जितनी भी घटना हो रही है न सब आप उसको जोड़ पा रहे है यही क्या है आपका डाइमेंसर ठीक किसी एक परकार से कोई भी इस्थान हो जब उस इस्थान के विसे में आप पूरी का अर्थ क्या है प्रशना अएगा सब करना क्यों चाहिए भी बता देजे तो देखें पर टीक साल जो है कि पलिम्स में आप देखें तो पांस से च्छे कोसंस आते पांस से च्छे कोसंस इतनी आसान होते हैं मैपिंग के अगर आपने मैपिंग किया तो पसीना छोड़ जा मतलब जैसे आप पढ़ रहे हो चक्रवात क्या है हाना आप पढ़ते रहते भूकम आता है जो आला मुखी आता है हाना इतने परकार के डिजाश्टर आते हैं या ठीक आप इसी तरह से आप इन जो भी क्लाइमेट चेंज से जोड़े हुए मुद्दे हुए हैं जै विवित्त सकता है इस कितने हो चुके आप बताईगा अब उन सब को हम क्या करें एक मैप बना ले कि भीया पहली बैठक यहां पर हुई उसके विसे में दो पॉंट्स हाना दूसरी बैठक है और सिर्फ उसको हम मैप पर नोट कर लें लोकेशन देखके वर्ल्ड का एक मैप ले और कहा कुछ नहीं आएगा लेकिन अगर आपने मैप के थूरू एटलस के थूरू वर्सा को पढ़ा तो वर्सा भारत में भी होगी अंदर भी होगी ठीक इसी तरह से भुकम जौला मुखी के बित्रन को आप पढ़ लिजे कि हां पर सांत महा सागरवाला च्छेत्र है वहां पर ज लिए यह क्या होता है आपकी productivity आपकी efficiency को बढ़ा देता है कोई चीज आपने न्यूज पेपर में आज पढ़ा घटना करम और आपने उसको अगर मैप से नहीं देखा तो क्या होगा दो दिन बाद भूल जाए लेकिन अगर आपने उसको एटलस में देख लिया थोड़ा सा और दिमाख लगाए कुछ चीजों को और interlink करने का प्रयास किया तो हो सकता है दो महीने बाद भी वह आपके लिए उतना ही फ्रेस नजा रहा है ठीक है मतलब जो लोग टेक्ष पढ़के दो महीने में करते हैं उसी कॉंटेंट को आप मैपिंग के माध्यम से दो घंटे में कर सकते हैं हाँ मैपिंग करते समय समय जरूर जादा लगेगा लेकिन सिर्फ एक बाद लगेगा ठीक है इजी एन इंट्रेंस्टिंग जोग्रोफी तो जोग्रोफी को तो यह बहुत मजबूद बना देता है भूगोल जिनके लिए कठेन लगता है वो मेरे साथ एक बार मैपिंग कर लेंगे अभी कुस्तने बाद क्लास चालो होगी देखिएगा अल्टिमेट तरीके से आपकी इस पर पकड़ मजबूत होने वाले ठीक है बाकी करेंट अफेयर साना आई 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 आर देखो पूरा मैपिंग का खेल है अगर मैपिंग को सही से समझ पाएगों तो आप समझोगे कोई घटना क्यों कहीं पर हो रही है ठीक है इन्वार्मेंट की सब्सक्राइबर से आप इसको पढ़ोगे तो उसे पढ़ोगे नहीं आप उसको देख रहे होगे बस क्या करना होगा मैपिंग आपको मेरे साथ से करना हो कैसे करना होगा एक महादीव को समगरता से लिजी अर्थात आज ऐसा नहीं कि आज मेरा मन कर रहा है यूरोप घोमनेगा चलो हमने एक खोला एक तरफ से सब नधियों को देख लेजिए एक यूरोप के एक तरफ से सब जलसन्धियों को देख लिए परवत पहाड नधी, 미दान, घाटियों को देख लिए इंपोर्टें सहर को देख लीजिए, वहाँ पर होने वाले developments को समझ लीजिए, तो आप Europe से जुड़े हुए, अगर 10 से 12 map अलग-अलग topic से बनाते हो, तब आप Europe को सही से कर पाऊए, mapping का मतल भी नहीं है कि आज news में हमने आया कि फ्रांस में यह जर्मनी में कोई घटना हुई, हमने जर्मनी टिक कर दिया, ए रहा जर्मनी Europe कोला, ए रहा जर्म, यह mapping नहीं है, यह तो mapping के नाम पर एक ऐसा गलत धाना बनाए गई है, और जिनको नहीं आता हो, क्या करें, गलत धाना ही बनाएंगे जिन्होंने कभी गहराई देखी ही नहीं mapping की, उनको पता ही नहीं है mapping का मतलब, तो क्या करें, जर्मनी देख लिया कि भाईया, जर्मनी के पास सहर कौन से है चाज जादा देख लिया, सागर देख लिया नहीं, mapping का मतलब है कि परतिक कॉंटिनेंट का आप हर separate map, जैसे मैं North America, या मैं ही Europe अगर करवाँ, कैसे करवाँगा सबसे पहले, Europe के सभी देशों को एक तरफ से देखिए उनकी राजधानियों को देखिए उनके चारों और जो भी सागर महासागर, जलसंधियां है जिनको इंगलिस में स्टेट बोलते हैं उनको देखिए फिर परवत, पहार, नदी मैदान, घाठियों को देखिए फिर एक एक जो भी important सहर हैं, बंदरगा हैं उनको देखिए फिर उहाँ पर जो कुछ अभी नया घटित हो रहा है उसको एक एक बार देख लिजे तो इस तरह से आपके पास यूरोप से जुड़े हो कम से कम दस मैप होंगे, और दसों मैप हों को बस आपको क्या करना है एक बार तयार कर लेना है, और फिर सोते समय, महीने, दो महीने में एक बार पलट लेना है जैसे आप फोटो देखते हो न, किसी के भी देखते हो ऐसे ही उस फोटो को मैपिंग वाला की उसको पलट लिजे, देखिएगा मैपिंग आपकी पकड कितनी मचूद हो जाएगे ठीक है, तो पहला है मैपिंग का, एक-एक महादिफ लेजे कोई भी महादिफ लेजे, एक महादिफ लेजे उस पर समय देजे, हाणा, अगर आप खुश समय नहीं दे पा रहा है, तो आप मैं बताऊँगा कैसे एक-एक महादिफ हम लेंगे, मैं मैपिंग करवाँगा निश्चिंत रहे, ठीक है, तो एक-एक महादिफ को हमें लेना है एक तरफ से मैपिंग, इसका मतलब है है कि माल लो, आज आपने ये कोई कॉंटिनेंट, X, Y, Z कोई ही ले लिया अब आज एक लोकेशन आपने यहाँ देखा एक यहाँ देखा, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ कुछ नहीं होगा इस से इस सिर्फ और सिर्फ आप अपने आपको भ्रम में डाल रहे हो कि हम लोकेशन नहीं जब भी हम किसी कॉंटिनेंट को लेते हैं तो माल लो यह लो, तो मेरा तरीका क्या होगा सबसे पहले इसके बाहर-बाहर देखो ठीक है? बाहर-बाहर देखो क्या कहरे फिर उसके बाद यहाँ पर जितने भी देश हैं उनका कोई एक करम से, एक तरब से जिस तरह से भी, आप कहरो हो सर हमने बाहर बाहर देख लिया, अब हमने देश अंदर अंदर एक तरह से देख लिया, फिर हमें देखना है भी है परवत पहार नदी मैदा, तो मालोब परवत और पहार देख रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, यहां से एक तरफ से परवत देखना चालू करो, ऐसे देख लो आप जो है कि क्या करूँगा यहाँ पर जो national park है, important cities है, या industry है, मैं उनको देखना चाहूँ, मैं कहूँगा ठीक है, आप क्या करो, ऐसे देखो, आप ऐसे देखो, एक तरफ से देखो, एक तरफ से देखो, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, एक तरफ से आपको mapping करने चाहिए, एक परकार की जानकारी एक मैप में, जैसे मालो, नदियों का मैप बनाओ, तो नदियों सब एक ही में आ जाए, हना मरुस्थल पहाड का बनाओ, तो एक में आ जाए, जल संधियां हो, तो एक में आ जाए, important cities हो, तो एक में आ जाए, important industry हो, तो एक में आ जाए, एक परकार की जानकार एक मैप में जिससे जैसे उस मैप को आप पल्टो तुरंत उस कॉंटिनेंट से जोड़ी हुई सभी जानकार यह अपने आप देमाग में छब पाई फिर आउटलाइन मैप का सहारा ने और कोडिंग कर इसका क्या मतलब होता है आउटलाइन मैप जैसे आप एटलस दे लिखाया गया है यहां पर कोई देश होगा यहां पर राजधानी आउंगा ऐसे एक आउटलाइन मैप उसमें कुछ नहीं होगा सिर्फ ऐसी रेखा बनी होगे और इसमें जो राज मानलो ऐसे राज देश है इनकी देशों के बॉंडरी ऐसे से बनी होगे ठीक बस और कुछ नहीं लिखा कुछ भी नहीं होगा बस देशों के बॉंडरी बनी होगे अब आपको बताना है कि यहां पर क्या है यहां से देखना है यहां पर आउटलाइन मैप में सहारा लेना है इसका मतलब हुआ कि आप एटलस जो आपके पास है उसमें इस रूप में जानकारी लिखी क्या है उसके, आप उसको लिजें और उसमें जैसे-जैसे मापिंग बताऊंगा अभी कुछ दिन में मैपिंग की क्लास से स्टार्ट होगी जैसे-जैसे बताऊंगा, वैसे-बैसे से करते चलिगे। और देखेगा कि आपके पास खुद का जो मैप तयार होगा, आप ने पॉब्लिकेशन का है क्यों कि आप उसको बनार एक एक पॉइंट मैं बताऊंगा कि कौन सा कहां पर आपको लिखना है ठीक है फैक को मैप के पीछे लिखे अर्था देखो यहां पर आपको क्या करना है 123 मालो यहां पर कोई आपने लोकेशन यहां पर लिखा हुआ अब इ किसी मैप के पीछे एक नमबर की क्या विसेसता है दो नमबर की क्या विसेसता है पीछे लिखेky पीछे क्यों लिखना ओका और और treated आपके सामने जब ऐटलस आयगा तो पिर क्या होगा आप इस लोकेशन को याद करना होगा इससे जुड़ा हुआ जो फैक्ट हो आपको जोर नहीं पड़ेगा लेकिन जब पीछे लिखा होगा तो पहले आप सुचोगी एक नंबर हमने क्यों लिखा उसकी कुछ भी सेस्ता याद आएंगे नहीं आए पीछे पल्टो एक की भी सेस्ता देख लो फिर आप कोगी अच्छा ही दू क्या है हमने क्यों लिखा था फिर आप अपने दिमाग को बोलो हो याद करो कुछ याद कर पाएगा कुछ नहीं करेगा पीछे एक दो ती बस इतनी बार आप इसको यही प्रोसेस को अपना लेंगे आप देखेगा आपका जो मैपिंग की जो जान का रही है वह आपके दिमाग में छप जाई मैं करवाओंग निश्चिंत रही है अभी तो यह उनके लिए है जो जानते ही मैप मान लेते हैं आप भूगोल पढ़ रहे है या इंवार्मेंट पढ़ रहा है तो उसको सिर्फ पढ़िए मत आप से साथ पढ़िए जो कुछ भी कुछ हो रहा है किसी चित्र में तो मैप के माध्यम से देखिए वह कौन सी लोकेशन है, वहाँ पर चक्रवात क्यों आया होगा, ठीक इसी तरह से कहीं कोरल रिप के भी से पढ़ रहे हैं, तो कोरल रिप की कोई घटना करम किसी इस्थान को बताता है, उस इस्थान को ध्यान से देखिए और अन्य चीजों से उसको इंटर लिंग क करते हैं, अर्था तो मान लेते हैं, मैंने आज नॉर्थ अमेरिका कंप्लेट कर लिया, 15-20 गंटे देखे, अब चार महीने बाद उसमें कुछ अपडेट आया, कि यहां पर यह हुआ, मैं क्या करूँगा, मुझे बस एक मिनट चाहिए, इसी क्या करूँगा, नॉर्थ अम मैप था, उसमें लिख दूँगा, ठीक है, कोई भी बिशे परते समय मैप का सहरा और्थात मैप और एटल, मैस आपके सामने और एटलस बगल में होना चाहिए, बिना इनके पढ़ाई, मतलब आँखों पर पठ्थी बांद कर, आप मेहनत कर रहे हो, जिसका कोई फल नहीं म देखे, यह मेहनत आपको करना होगा, ठीक है, बनाए गए मैप को विजुलाइज करे, मतलब जो आपने मैप बनाया है, उसको बस एक बार कह करे, आप देखते रहें, और जब आप उस मैप को देखते रहेंगे, तो देखिए गाप दो से तीन बार देख लेजे, फिर पू करने की ज़रूरा थे, ना कुछ, बस इस तरह से मैपिंग एक बार कर लेने की ज़रूरा, ठीक है, रटने से बचना है, बहुत से लोग लगता है, कि मैपिंग का मतलब यह है, कि नदियों को रटलो, परवतों को रटलो, पहाडों नहीं, रटने का नहीं, देखने की चीज तो जो देखनेवाले चीज, उसको देखी, रठनेवाले चीज जु आपको पता होगे, आप रठेएगा, ठीक है? I hope आप इसको समझ भाए होंगे. तो ये था हमारा मैपिंग के विशे में एक छोटी सी चर्चा अगर आप चाहते हैं कि मैपिंग की क्लासे से भी आपको मिले तो आप मुझसे इन सोचल मेडिया प्लेटफॉर्म पर जोड़ जाएं और मैपिंग पर देखे आपकी जितनी जानकारी किसी को नहीं होगी मैपिंग की क्लास बहुत जल्दी स्टार्ट होने जा रही है इन प्लेटफॉर्म पर जो आप मुझसे जोड़े रहेंगे तो यहाँ पर जब क्लास की सूचना आपको दी जाएंगे आपको पता चलते रहेंगे ठीक है मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में थेंकि सो मच थेंकि सो मच